दोस्तों मॉर्निंग के नाइन ओ क्लॉक हो रहे हैं, सभी भाइयों को very good morning, have a wonderful day. आज ये चूज़ों का डे 46 है, 46 मैनेजमेंट बताएंगे। आज थोड़ा सा हम इनको सब्ज़ी इंट्रोड्यूस करेंगे। तुरई का सालन बना रहे थे तो हम तुरई की जो भी छिलका रहता है वो इस तरह से थोड़ा सा मैं छोटे-छोटे कर लेकर चूज़ों को खिला दूंगा, इंट्रोड्यूस करूंगा। आज ही सब चूज़े खाने नहीं लगेंगे एक ही दम, क्योंकि आज पहले दिन है इनको सब्ज़ी इंट्रोड्यूस कराने का। थोड़ा सा आज थोड़ा सा चूज़े देखते रहते हैं ये क्या है भाई नया फीड कहकर थोड़ा सा खाने लगते हैं। उसके बाद अपन नेक्स्ट बार डालते हैं तो एकदम पाव जल्दी से एक एक के पीछे एक आकर खाते रहेंगे, कहीं सब्जी हो ना जाए कहकर, ताकि अपना जो 36 बैच पहले पाले थे उसमें भी सेम इसी तरह से था। तो आज इनका डे 46 चल रहा है, 50 चूज़े आज को भी उसी तरह से है दोस्त, एक भी मोर्टेलिटी नहीं हुई है इसमें, ताकि मैनेजमेंट इस तरह से पाल रहे हैं कि हम कि पूरा परफेक्ट टेम्परेचर मैनेजमेंट हो जाए या फीड मैनेजमेंट हो जाए, मेडिसिन्स, प्रिवेंशंस, ये सब कुछ। इसीलिए हर एक वीडियो अपलोड हो चुका है, आप देख सकते हो, क्योंकि चूज़ों को बचाना बहुत मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक रहती है दोस्त, ताकि आप चूज़ों को बचाओगे ही तो बिज़नेस में लंबा सफ़र कर पाओगे, ठीक है। तो अभी हम सब्ज़ी डाल दे रहे हैं, आज तो थोड़ा बहुत खाएंगे या बचा देंगे, हम शाम तक देखेंगे, उसके बाद कल तो फिर दूसरी सब्ज़ी कुछ भी काट रहे हैं तो वो भी डाल देंगे। तो अभी हम क्या करेंगे, दाना भी खिला देते हैं इनको। इसमें जवारी प्लस स्टार्टर फीड दो मिले हुआ है, थोड़ा सा भिगा दिया हूँ मैं, हाथ में खिलाता हूँ ताकि मुझे बर्ड्स बहुत पसंद है यार, इसीलिए थोड़ा सा बर्ड्स ना, बर्ड्स की कैरेक्टर ऐसी रहती है कि अपन कुछ उनको बस खाना दो, पेट फुल खाना खिला दो, उसके अलावा वो कुछ नहीं पूछेंगे। इंसान को कितना भी करो आप, वो और उम्मीद रखते हैं आपसे। बर्ड्स ऐसे नहीं है, बस बस बर्ड्स को पेट फुल दो, आपसे इतनी मोहब्बत करेंगे, बस देखते जाओ आप, उतना मज़ा आएगा। क्योंकि इंसानों को कैसा रहता है, मतलब आपके पास मान लो हंड्रेड रुपीज़ है, उसमें से फिफ्टी रुपीज़ दे दो और इसके पास फिफ्टी रुपीज़ बचे <laughs> वो कैसे ले कहकर थोड़ा सा रहता है, मतलब कितना भी करो यार कमी पड़ जाता है उनको। बर्ड्स को ऐसे नहीं, पेट फुल खिला दो बस है। तो अभी सब मस्त खाने लग रहे, स्टार्टर फीड और जवारी दो मिला दिए, मिलाकर थोड़ा सा भिगा दिए हम, भिगा कर बच्चों को इस तरह से खिला दे रहे हैं। हाथ में देखिए चूज़े किस तरह से चढ़कर खा रहे हैं, मस्त लगता है यार इस तरह से। ये बड़ी वाली murgi आ गई है, इनको ऑलरेडी मैं खिला कर आया हूँ, पहले ही खिला कर आया हूँ, जवारी खिला कर आया हूँ, फिर अभी आ गई है ये, भाई सब्ज़ी नहीं डाले हो हमें कहकर, उनको डालेंगे बाद में। वो तो बाहर घास वगैरह कीड़ा सब कुछ खाएंगे, बट ये बाहर ज़्यादा नहीं जाएंगे ना दोस्त, ताकि घास नहीं मिलेगा, कीड़ा नहीं मिलेगा, इसीलिए हमको स्पेशल केयर इनको देना पड़ता है। उनको भी कुछ कम नहीं करेंगे हम, अच्छे से खिला दिए और सब बाहर चले गए। चलो अभी परफेक्ट है सब चीज़ें। हम मॉर्निंग का इनका नाश्ता वगैरह अच्छे से खिला दे रहे हैं, तो देखते हैं फिर बाद में। और पानी में देखिए, एक लीटर पानी में आपको वो जो ऑस्ट्रोवेट का बॉटल दिख रहा है उसमें विमरोल मिला दिए हम। एक लीटर विमरोल में क्या करना है आपको, सॉरी एक लीटर ऑस्ट्रोवेट में सिक्सटी एम एल विमरोल मिला देना है। मिलाकर उसमें से डेली आपके पास पचास चूज़े हैं ना, लगभग दो एम एल पानी में, एक लीटर पानी में मिला देकर आप पिला दे सकते हो, बच्चों को पीने के पानी में रख दे सकते हो, एक से दो लीटर पानी में। चलिए मैं अंदाजे के हिसाब से दो एम एल तक डाल दे रहा हूँ इसमें, डालकर अच्छे से मिला देकर चलो पीने के पानी में रख देता हूँ। अंदर दिन भर आराम से पी लेंगे, कल मॉर्निंग तक आ जाएगा ये पानी इनको फिफ्टी चूज़ों को। अभी मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा अंदर पानी रख देकर ये चूज़ों को थोड़ा अंदर बाहर आए जैसा क्या करूँगा मैं, लकड़ी को थोड़ा सा, ये जाली है ना, जाली को थोड़ा सा उठा कर रखूँगा ताकि नीचे शांत रह सके, बच्चे नीचे से इधर आ सके, बाहर आ सके, फिर अंदर जा सके। देखिए जाली में किस तरह से शांत रख रहा हूँ, देखिए मैं नीचे से आ रहे हैं, वो नीचे से आ रहे हैं, फिर अंदर भी जा रहे हैं। देखिए वहाँ पर अभी देखिए किस तरह से निकल रहे हैं, इस तरह से।
अभी इवनिंग का टाइम हो गया है दोस्त, ठंडी थोड़ा ज़्यादा आ गई है। देखिए हम क्या करें, थोड़ा सा भूसा डाल दिए नीचे ताकि वो जो लेटरिन करते हैं तो नीचे चिपक ना जाए कहकर, और थोड़ा क्लीन रहता है। इस तरह से भूसा डालकर हम स्टार्टर फीड प्लस जवारी मिले हुआ फीड हम इस तरह से जो अंदर एक बॉक्स दिख रहा है जो ढक्कन उसमें रख दिए और पानी लहसुन पाउडर का अच्छे से दे दिए। तो अभी हम क्या करते हैं, इनको अंदर बंद कर देते हैं ताकि इवनिंग का टाइम है तो ज़्यादा ठंडी आ रही है अभी, इसीलिए हम इन्हें बंद कर देते हैं। देखिए सारे के सारे एकदम परफेक्ट है, एकदम एक्टिव है। ये वाला चूज़ा देखिए, इसमें सबसे बड़ा वाला चूज़ा है ये। फिर अभी कल के वीडियो में मिलता है दोस्त। कल का वीडियो आने के लिए क्या करना है आपको, नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना है ज़रूर। उसके साथ साथ याद से बेल आइकॉन की घंटी जो दिख रही है आपको सब्सक्राइब के बाजू में, वो दबाकर ऑल पे कर लेना है। ऑल पे जब दबाओगे, जब भी मैं वीडियो रखूँगा आप तक आएगा, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा मैं जब वीडियो रखी सो। इसीलिए सब्सक्राइब कंपलसरी है, घंटी दबाकर ऑल कर लीजिए जो भी नए भाई देख रहे हो तो। फिर मिले कल के वीडियो में। कल कितने बजे अपलोड करें, कब देखना चाहते हो आप वीडियो, कौन से टाइम पे, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिए। मॉर्निंग के आठ बजे अपलोड करूं या मॉर्निंग के सात बजे अपलोड करूं या आठ बजे अपलोड करूं या ग्यारह बजे अपलोड करूं या इवनिंग के चार बजे अपलोड करूं। ये जो टाइमिंग बताया हूं मैं, इसमें आपको जो कंफर्टेबल है टाइम, वो टाइम मुझे बताइए। या रात के आठ बजे सात बजे देखना चाह रहे हो, आप जब देखना चाह रहे हो आपके हिसाब से मैं वीडियो रखने की कोशिश करूंगा मेरे भाई। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, ख्याल रखिए और मुझे याद भी रखिए। मैं हूं आपका दोस्त Azmath. Have a wonderful day.